नमस्ते साथियों, स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल Gaumata aur Ayurved में। तो आज माता दुर्गा का तीसरा रूप चंद्रघंटा का पूजा की जाती है और इसमें जो औषधीय है वो है आपका चंद्रसुर, जिसको हम लोग चंद्रिका या हकीम सीड्स के नाम से जाना जाता है। मुख्यतः ये जो दुर्गा कवच है, दुर्गा कवच का जो तीसरा औषधीय है जिसका नाम है आपका चंद्रसूर। तो ये मुख्यतः इसका जो नाम है इसे हालो, हालिम, चमसूर भी कहते हैं। मुख्यतः ये जो पौधा है ये हमारे भारत का नहीं है, इसका जो उत्पत्ति स्थान है इथोपिया है और अभी प्राय यूरोप, पश्चिम अफ्रीका ये देशों में भी पाई जाती है। साथ ही साथ भारत में भी इसकी खेती फिलहाल की जाती है। इस पौधे को हिंदी में हालो, हालिम, चमसूर भी कहते हैं और ये देखने में धनिए के समान दिखाई देती है। और ये जो औषधीय है ये बहुत ही कल्याणकारी और हितकारी पौधा है। इसका जो काम है ये मोटापा घटाने में बहुत ही मददगार है, इसलिए इसको चर्महंती भी कहते हैं। साथ ही साथ ये जो औषधि है ये औषधि बलवर्धक, पुष्टिकारक, स्तनों में दूध की, दूध को बढ़ाता है, खून संबंधित रोग को भी ठीक करता है। और इसके बीज को अगर पानी में पीस करके अगर लेप चढ़ाया जाता है, त्वचा संबंधित रोग हो गए, साथ ही साथ आपके जितने भी बात रोग हो गए, आँखों के रोग है, उसमें भी ये काफ़ी लाभप्रद है। साथ ही साथ जिन बच्चों का ऊंचाई मतलब कद बढ़ नहीं रहा है, उनके लिए भी ये औषधीय बहुत ही गुणकारी है। इसका सेवन करने से आपकी कद भी बढ़ती है। तो अब इसके कुछ जानते हैं, इसके कुछ वनस्पतिक नाम। इसका जो वनस्पतिक नाम है लेपिड्रियम एस्टेरियम है, लेपिड्रियम एस्टेरम है। और इसका जो कुल है ब्रेसिकेसी है। कुल क्या है? ब्रेसिकेसी है। जैसे इसे इंग्लिश में गार्डन क्रेस भी कहा जाता है। मुख्यतः अगर जि-, जिनको भी ये सीड्स अगर मंगाना रहे, अगर मंगाना है तो हकीम सीड्स नाम से आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। और मुख्यतः ये जो औषधियाँ है ये हमारे देश में तो पाई नहीं जाती है अभी, लेकिन इसकी खेती काफ़ी मात्रा में चल रही है। और ये जो औषधीय है ये आज की औषधीय नहीं है, ये भारत में प्राचीन काल से इसका उपयोग किया जा रहा है। तो इस तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।